नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। जैसा कि हम लोग अक्सर इस समय करते हैं, नज़र सिर्फ मेरी अकेली नहीं रहती है, मेरे साथ कोई विशिष्ट मेहमान भी रहते हैं। तो आज हमारे साथ रहेंगे इतिहास के बहुत ही विद्वान S इरफ़ान हबीब। अभी हाल में आप लोगों ने अखबारों में पढ़ा होगा कि Indian Council for Cultural Relations ICCR, जो हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद की one of the earliest institutions है हिंदुस्तान का कल्चर को दुनिया में उसको पब्लिसाइज करने के लिए, उसको ब्रॉडकास्ट करने के लिए। इस संगठन के बारे में कंट्रोवर्सी आई है कि इनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइब्रेरी जो ICCR के संस्थापक जो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जिन्होंने इसका, इसको, अ, एस्टैब्लिश किया था, उनका लाइब्रेरी में एक जिसको हम लोग, अ, घोसा ए आज़ाद कहा जाता था, मतलब कॉर्नर ऑफ आज़ाद, उसकी वाइंड अप करने की बात हो रही है। ये बात पहली बार नहीं आई है, 2018 में भी आई थी, काफ़ी बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ था, तब कहा गया था कि हम लोग लाइब्रेरी को वाइंड अप नहीं कर रहे हैं बल्कि इसको डिजिटाइज कर रहे हैं। अ, डिजिटाइज करने का जो है वो सिलसिला चलता रहा है, लेकिन अभी ये फिर से ये कंट्रोवर्सी उभर के आई है। बाय एंड लार्ज समझ में आता है कि ICCR को एक संस्था के तौर पे तो रखा जा रहा है, लेकिन इसके साथ मौलाना आज़ाद का जो एक सिम्बायोटिक कनेक्शन है उसको शायद काटने की कोशिश की जा रही है। तो सबसे पहले तो इरफान भाई, हमारे साथ इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी भी, अ, कोविड का पूरा डर खत्म नहीं हुआ था कि एक और दौर हम लोगों के सामने क्राइसिस के तौर पे, चैलेंज के तौर पे उभरा है, तो कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले चूंकि आप बहुत डायरेक्टली इस डिबेट में जुड़े भी रहे हैं, आपने ट्वीट भी किया है कि it is just unbelievable if true, how can any government behave so recklessly with the treasure gifted by one of our foremost freedom fighters. Library, उसको वाइंड अप करने की बात कि नहीं, हम सरकार की तरफ से वाइंड अप नहीं कर रहे हैं, डिजिटाइज किया जा रहा है, टेक्नोलॉजिकली हम लोग उसको और इजीली एक्सेसिबल बना रहे हैं, लेकिन फिर भी एक फिजिकल लिंक एक लाइब्रेरी के साथ क्यों होना जरूरी है?
देखिए, डिजिटाइजेशन का जहाँ तक सवाल है, ये तो एक एक आम प्रक्रिया है जो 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 सारी लाइब्रेरीज कर रही हैं दुनिया की, और वो जो रिकॉर्ड्स हैं उनको बचाने के लिए, सेव करने के लिए किया जाता है, एक्सेसिबिलिटी बढ़ाने के लिए किया जाता है।
टेक्नोलॉजिकल प्रोसेस है। जी। जी।
आपको लाइब्रेरी जाने की ज़रूरत नहीं है, आप एक्सेस कर सकते हैं, घर बैठ के कर सकते हैं, दूर से कर सकते हैं।
हम्म।
वो एक अपनी जगह है, उसको उस पर कोई ना कोई क्रिटिकल कमेंट है, ना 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 उससे कोई डिसएग्रीमेंट है।
जी। डिजिटाइजेशन होना चाहिए, लेकिन फ़िज़िकल कांटेक्ट नहीं खत्म होना चाहिए।
बात यह है कि फिज़िकल कांटेक्ट विद बुक्स, और ये बुक्स जो आप जिनकी बात कर रहे हैं, ये दस दस हज़ार दस हज़ार किताबें थी और मैन्युस्क्रिप्ट थी जो मौलाना आज़ाद ने अपने पर्सनल कलेक्शन से इस ICCR लाइब्रेरी को डोनेट किया था।
शायद उनके मैन्युस्क्रिप्ट्स भी हैं उसमें। जी। मैन्युस्क्रिप्ट जो दूसरे लेखकों ने अपनी किताबें लिखी थी, उनकी अपनी भी, दूसरों की भी है।
उनकी अपनी मैन्युस्क्रिप्ट भी हैं, दूसरी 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 दूसरों की मैन्युस्क्रिप्ट भी हैं। उनका अपना जो किताब अखबार निकलता था अल हिलाल 1912 में जो निकालना शुरू किया, उसकी फाइल्स ओरिजिनल भी उनमें हैं।
जी। जी।
तो ये एक बड़ा महत्वपूर्ण कलेक्शन है। दूसरी चीज़, ये 9 अप्रैल 1950 को इनाग्रेट किया मौलाना ने।
जी।
मौलाना का अपना जो एक विश्वास था और या कमिटमेंट था वो ये था कि हम अपने जो, क्योंकि मौलाना का रोल सिर्फ ICCR में नहीं है, कल्चर में उनका रोल
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। वो तो हिंदुस्तान के हिंदुस्तान के पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे और मेरे ख्याल से पंडित नेहरू को तमाम जो क्रिटिसिज्म होता है उनको ये कहना मतलब बहुत महत्वपूर्ण है हमको याद दिलाना और आज के श्रोताओं को बताना कि उस दौर में जब मुसलमानों की एग्जिस्टेंस को लेके इतने बड़े सवाल उठ रहे थे, एजुकेशन जैसे वाइटल सेक्टर में कोट अनकोट किसी मुसलमान नेता को एजुकेशन मिनिस्टर बनाना बहुत ही ब्रेव डिसीजन रहा होगा जवाहरलाल नेहरू का।
वो तो थे ही। बिल्कुल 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 बहुत उस पर बहुत सारे सवाल भी उठे हैं और आज भी बहुत सारे उठ रहे हैं, हम उस पर बात करेंगे बाद में।
सवाल तो खैर कोई भी उठा सकता है, कुछ भी लेके उठा सकते हैं।
हाँ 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 तो तो ये ये जो ICCR का जो मसला है, ये एक मौलाना के लिए बड़ा पर्सनल, एक पर्सनल चॉइस था, क्योंकि वो वो मानते थे कि कल्चर जो है 200 साल में हमारा जो ब्रिटिश कॉलोनियल पीरियड था, उसमें हमारी अपनी कल्चर, हमारे म्यूज़िक, हमारे आर्ट, हमारी राइटिंग्स, हमारे लिटरेचर, उसका एक्सपेंशन उसका एक्सपेंशन नेबरहुड की कंट्रीज़ में नहीं हुआ।
जी। जी। प्रचार नहीं हुआ।
वेस्ट एशिया, हाँ हाँ, तो उनका उनका दिलचस्पी नहीं थी, उनके लिए वेस्ट ऑफ एफर्ट था, waste of time, waste of money, क्योंकि उनका मकसद कुछ और था, colonisation had a different project, तो वो उन्होंने नहीं किया, तो वो हम लोगों को करना चाहिए, जिसके लिए एक,
भले ही अंग्रेज हमारा कल्चर को क्यों पब्लिसाइज करते हैं। बिल्कुल। जी। जी। तो it was possibly the first recognition कि Hindustan must leverage its soft power.
हाँ बिल्कुल बिल्कुल Absolutely absolutely बिल्कुल। ये जो आज विश्व गुरु की बात होती है वो तो एक एक एम्प्टी रिटरिक है, उसमें कुछ है नहीं। असली बात ये थी कि आप सिर्फ लोगों को ना बताएं, लोगों से सीखें।
जी।
ये एहसास आपको हो कि दुनिया पोरस है, आप सिर्फ विश्व गुरु बन के ज्ञान बांट नहीं सकते, आप दूसरों का ज्ञान लेकर ही अपने ज्ञान को बढ़ा सकते हैं, और इसी तरह नॉलेज बढ़ती है।
हम्म। जी जी।
ये एक प्रोसेस भी है।
तो मौलाना ने इस बात को रियलाइज़ किया और ये प्लेटफॉर्म बनाया।
जी।
और उसकी अहमियत उनके नज़दीक कितनी थी उससे पता चलता है कि उन्होंने अपना पर्सनल कलेक्शन जो उन्होंने चालीस पचास साल इकट्ठा किया ज़ख़ीरा जो उनकी ट्रेवल्स में रहा, उन्होंने ख़ुद जो लिखा, जो किताबें उन्होंने इकट्ठी की, वो सब उन्होंने उस लाइब्रेरी को दी।
जी। हम्म। हम्म। जी।
उस लाइब्रेरी ने एक गोशाए आज़ाद करके कॉर्नर बनाया हुआ था, उसमें ये बड़ी इज़्ज़त से ये सब चीज़ें रखी थी।
बिल्कुल।
आप जाइए वहाँ पढ़िए।
आप तो बहुत लंबे समय तक मौलाना आज़ाद पे रिसर्च किए, तो आपने भी इस लाइब्रेरी और स्पेस का इस्तेमाल किया होगा।
हाँ हाँ। मैंने मैंने उसको अब कोविड से पहले तो हम जाते थे, लेकिन ये कि अब कोविड में तो सब कुछ बंद था तो मैं अपनी किताब के लिए भी नहीं जा पाया।
जी। जी।
लेकिन वो मटेरियल ऑलरेडी था हमारे पास तो ज़रूरत नहीं पड़ी।
जी।
लेकिन वो बहुत सारे और रिसर्चर्स के लिए ज़रूरी है। जब बात डिजिटाइजेशन की आती है, डिजिटाइजेशन तो हो रहा है, ठीक है, अच्छा है, कर दिया। अब उसके बाद उस कलेक्शन को आप डंप कर दें, किसी कोने में डाल दें और उसको ऐसे डाल दें जैसे कि उसकी अब ज़रूरत रही नहीं रही, क्योंकि वो कलेक्शन तो
हम्म। ये भी पढ़ने में आ रहा है कि मेंबरशिप नहीं दी जा रही है लाइब्रेरी की अभी।
वो तो बंद सी है लाइब्रेरी, उसमें अब कोई ख़ास एक्सेस लोगों को नहीं है, लोग जाते भी हैं तो उनको एक्सेस नहीं मिलता है, तो वो सब अपनी जगह है।
ओके। हम्म
मेरा मेरा मतलब सिर्फ मौलाना आज़ाद के कलेक्शन से है ज़्यादा, क्योंकि उसकी उसका एहतराम हमको करना चाहिए, क्योंकि वो एक ऐसा आदमी का कलेक्शन है जो जो एक ऑर्डिनरी आदमी नहीं है, है ना, जो एक पढ़ा लिखा इसको एक स्कॉलर था, फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर था, फ्रीडम फाइटर था।
हम्म। जी।
उसने बड़ी शौक से ये इंस्टीट्यूशन बनाने के बाद अपना कलेक्शन डोनेट किया और इस उम्मीद में किया कि इसके इसको रखा जाएगा, और जो हमने रखा भी ओवर द ईयर्स।
हम्म।
अब कुछ बातें कही जा रही हैं कि साहब इसमें जो अरबी के मैनुस्क्रिप्ट्स हैं, पर्शियन के हैं, उर्दू के हैं, उनका कोई पढ़ने वाला नहीं है।
हम्म।
अरे भाई, अगर ये सवाल होगा तो जितनी ओरिएंटल लाइब्रेरीज हैं, खुदा बख्श लाइब्रेरी है, रज़ा लाइब्रेरी है, टोंक में लाइब्रेरी है, और दुनिया में और बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं, लंदन में लाइब्रेरी है, उसमें हर लैंग्वेज हर हर लैंग्वेज का कलेक्शन होता है, तो ये तो कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है।
तो उनको नहीं रखना चाहिए। नहीं तो लंदन में लाइब्रेरीज में दुनिया भर के भाषा जो जी।
और हिंदुस्तान तो ऐसा मुल्क है जहाँ अभी भी बावजूद इसके कि तादाद बहुत कम हो रही है, लेकिन फिर भी बहुत हैं लोग इस्तेमाल करने वाले, बाहर से लोग आते हैं पढ़ने के लिए।
जी। हिंदुस्तान में भी बहुत, हमारे भी बहुत सारे भाषाएं हैं जो एक्सटिंक्ट हो गई हैं, लेकिन
लाइब्रेरीज का मकसद ही ये होता है। तो हमारी बहुत सारी भाषाएं हैं जो जो संस्कृति कितने लोग पढ़ते हैं, तो इसका मतलब ये थोड़ी हम अपने जो संस्कृत के डॉक्यूमेंट्स हैं उनको फेंक दें या पाली के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको फेंक दें।
जी। जी।
तो ये सब चीज़ें तो एक बेकार के आर्गूमेंट्स हैं। इसमें मुद्दा सिर्फ ये लगता है कि हमारा जो आज का की राजनीति है, राजनीतिक माहौल है, उस माहौल का असर कुछ इस फैसले में नज़र आता है।
राजनीतिक माहौल है।
तो इसमें आज के राजनीतिक माहौल में मौलाना आज़ाद जैसे शख्सियत एक कोट एंड कोट प्रॉब्लम क्यों है?
कि लोग
वो क्या रिप्रेजेंट करते थे?
प्रॉब्लम देखिए वो रिप्रेजेंट करते हैं आजकल एक
एक मॉडर्न नेशनलिस्ट मुसलमान को रिप्रेजेंट करते हैं जो कि आज के रजीम के लिए क्या प्रॉब्लमेटिक है?
देखिए मौलाना मौलाना ने खुद अपने आप को उन, उनको बड़ा तकलीफ़ होती थी अगर उनके कोई कहे कि वो एक नेशनलिस्ट मुसलमान है या उन्होंने मुसलमान वो वो थे कि मैं मैं ऐसा ही नेशनलिस्ट हूँ जैसे जवाहरलाल नेहरू हैं सरदार पटेल हैं और गांधी हैं जैसे और हैं।
जी। जी, वो पहले अपने आप को नेशनलिस्ट हिंदुस्तान नहीं मानते थे। जी।
तो मेरा मज़हब से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं और अगर मज़हब का आप बात करते हो तो फिर उन उन कम्युनल लोगों में और मुझमें क्या फ़र्क हुआ?
हम्म।
हाँ? तो मेरा मज़हब मेरा नेशनलिज्म राष्ट्रवाद वो मज़हब से नहीं जुड़ा है। और मैंने तो हिंदुस्तान के लिए की आज़ादी के लिए के लिए लड़ाई लड़ी है उसमें कोई मज़हब के लिए थोड़ी लड़ी है। उसमें हिंदू मुसलमान सब शामिल हैं। तो ये इस पर उन्होंने बल्कि एतराज़ भी किया था।
मेरे ख्याल आप मैं आपके कुछ लेख और आपके काफ़ी आर्टिकल्स पढ़ा हूँ मौलाना आज़ाद पे आप बहुत लंबे समय से लिखते रहे आप मतलब एक मतलब विश्व रिकग्नाइज स्कॉलर हैं मौलाना आज़ाद पर।
अरे
आ, वो काफ़ी कंजर्वेटिव फैमिली से आते थे लेकिन अपने यूथ में वो अपने परिवार में एक हेरेटिक थे मतलब एक तरह के रिबेल।
बहुत बहुत बहुत। हम्म
तो ये स्ट्रीक के बारे में बताइए इस फ़ेज़ के बारे में बताइए कि वो कैसे थे और उसके बाद उनमें परिवर्तन कैसे हुआ और उस परिवर्तन होने के बावजूद धार्मिक होने के बावजूद कैसे सेक्टेरियन नहीं हुए कि रिलीजियस हो सकते हैं लेकिन कम्युनल नहीं हुए जैसे जिन्ना हुए जो अपने पर्सनल ज़िंदगी में उतने रिलीजियस नहीं रहे कभी।
रिलीजियस थे ही नहीं। उतने क्या मतलब थे ही नहीं।
नहीं मैं तो थोड़ा डिप्लोमेटिकली बात कर रहा था।
हाँ। <laughs> ऐसा है मौलाना की की ज़िंदगी लाइक मौलाना के के वालिद फादर मौलाना खैरुद्दीन वो दिल्ली के रहने वाले थे।
जी। जी।
और ये भी बहुत कम लोग जानते हैं मौलाना का कनेक्शन कलकत्ता से जोड़ा जाता है लेकिन मौलाना असल में परिवार दिल्ली का था।
जी। जी।
और अट्ठारह सौ सत्तावन से पहले जब दिल्ली में हालात बिगड़ रहे थे और मुग़ल हुकूमत कमज़ोर थी और अंग्रेज़ों की आमद का एहसास लोगों को हो गया था तो उसमें बहुत सारे पढ़े लिखे मुसलमान हिंदुस्तान छोड़ के चले गए थे उधर स्कॉलर्स इस्लामिक स्कॉलर्स पर्टिकुलरली।
जी। जी जी जी।
उसमें मौलाना की फैमिली भी थी और मौलाना के फादर नौजवान की की हैसियत से यंग थे उस वक्त, शादी भी नहीं हुई थी।
जी।
वो अठारह सौ पचपन छप्पन में हिंदुस्तान छोड़ के अपने मौलाना मुनव्वरुद्दीन के साथ निकले, जो उनके
जी जी।
ननिहाल अपनी उनकी बीवी की तरफ से रिश्तेदार थे।
जी और वो कहाँ चले गए?
वो यहाँ से गए अरब यहाँ से गए बम्बई, बम्बई में जाके कुछ दिन रुके।
अरब हाँ।
खबर यह है कि मौलाना मुनव्वरुद्दीन का इंतकाल हो गया था भोपाल में या या बम्बई में, उस पर कंट्रोवर्सी है, लेकिन मौलाना खैरुद्दीन किसी हालत में वो पहुँच गए।
ओके ओके। वहाँ चले गए हाँ। जी।
वहाँ जाकर वो उन्होंने तालीम हासिल की, मदरसा ज्वाइन किया और वहीं अपने उस्ताद की बेटी के साथ उन्होंने शादी की।
जी।
हाँ, और तो जो अरब थी उनकी बीवी, उनकी मतलब मौलाना की माँ,
हम्म, अच्छा उनकी जो पत्नी थी हाँ हाँ।
मौलाना की पैदाइश वहीं पर हुई।
अच्छा।
तीन बहनें थी, एक बड़े भाई थे, एक ये खुद थे, सबसे छोटे मौलाना थे।
जी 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 जी।
सात आठ साल की उम्र में ये वापस आए वापस आए।
वापस आ गए।
मौलाना खैरुद्दीन इस बीच में आते जाते रहते थे और हिंदुस्तान आते थे। बहुत सारे उनके मुरीद थे हिंदुस्तान में, क्योंकि वो एक एक सूफ़ी ट्रेडिशन से को बिलोंग करते थे।
जी जी।
लेकिन वो बड़ी प्यूरिटन किस्म की सूफ़ी ट्रेडिशन थी। वो चिश्तिया ऑर्डर नहीं था।
आई सी।
Chishtiya order is more relaxed, जिसमें म्यूज़िक भी अलाउड है।
ये कंजर्वेटिव थे ज़्यादा।
हाँ, ये कंजर्वेटिव थे। और क्योंकि सूफ़ी स्ट्रीक्स बहुत सारी है ना, सूफ़ी ट्रेडिशन बहुत सारी हैं, सुहरावर्दी है उसमें, ना, बहुत सारे वो हैं उसमें, बहुत प्यूरिटन किस्म के भी हैं।
हाँ सूफी स्ट्रीक्स में तो मतलब उसमें तो आ, अपने हाँ।
तो मौलाना खैरुद्दीन का फ्रैक्चर हुआ और वो हिंदुस्तान में आए और आगे कलकत्ता में उनके बहुत सारे मुरीदों ने, जो पैसे वाले थे, उन्होंने कहा कि साहब आप यहीं रहिए, यहीं बस जाइए, और उन्होंने कलकत्ता को अपना घर बनाया।
हम्म। आप यहीं बस जाइए।
मौलाना बहुत कम उम्र थी उस वक्त जब साथ में आए। लेकिन अब ये जो आपने सवाल किया कि मौलाना का इस्लाम इतना अलग क्यों था, तो बावजूद इसके कि मौलाना खैरुद्दीन कंजर्वेटिव कंजर्वेटिव परिवार से थे, बहुत सारी चीज़ें वो अलाउड नहीं थी उनको करना या पढ़ना या सुनना।
हम्म। कि वो उतने कंजर्वेटिव परिवार से थे। संगीत का शौक था उन्हें।
मौलाना ने मौलाना को किसी मदरसे में नहीं भेजा उनके वालिद ने, क्योंकि वो ये मानते थे कि कोई मदरसा इस काबिल नहीं है कि जो मेरे बच्चे को अच्छी तालीम दे सके।
ओके। ओके।
सब सब सेमी लिटरेट मौलवी हैं जो पढ़ाते हैं, और तो उन्होंने नहीं भेजा। पहले उस्ताद उनके उनके फादर थे। उसके बाद उन्होंने जो अपॉइंट किए बहुत सारे टीचर्स, वो उनका बाकायदा इंटरव्यू लेते थे, जो रिजेक्ट करते थे ज़्यादातर।
और उनको रिजेक्ट कर देते
कुछ लोग पास होते थे तो उन्होंने इस तरह से उनकी तालीम घर पे हुई। ज़्यादातर जो भी कुछ मौलाना ने एक्वायर किया वो self self educated, auto, you can call him an autodidact.
सेल्फ सेल्फ एजुकेटेड और अपने पिताजी से। Yes
He decided to teach himself whatever he felt is good for for him. वो कहीं से भी आए वो हासिल करते थे, इल्म हासिल करना, हाँ, कुछ लेना देना नहीं,
सोर्स से नहीं लेना देना लेकिन the important thing was knowledge itself.
Knowledge absolutely. तो वो वो एक एक प्रोसेस चलता रहा उनका बचपन में, और उसी पीरियड में उनको एक एक एहसास हुआ कि ये तकलीद जो है, फॉलोइंग ट्रेडिशन, ये कोई बहुत अच्छी चीज़ नहीं है।
तो he wanted to break away from that tradition which he inherited from his father.
Okay.
अच्छा, वो ट्रेडिशन चाहे इल्म की हो या मज़हब की हो, उनको वो मज़हब भी पसंद नहीं था जो उनके वालिद का मज़हब वो देखते थे, क्योंकि वो उनके जो मुरीद थे वो आके हाथ चूमते थे, और ये जो एक सूफ़ी ट्रेडिशन है, तो मौलाना को ये बहुत नागवार था कि ये आप ये क्या तरीक़ा है।
जी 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 हाँ। ये ये क्या तरीका है?
हाँ, तो मौलाना ने अपने आप को उस ट्रेडिशन से भी अलग रखा। इसी पीरियड में he was expose to Sir Syed modernist Islam.
और उसके बाद नेशनल मूवमेंट में शामिल हो जाते हैं बाद में।
वो तो बाद में, बहुत बाद में आता है।
अच्छा।
तो सर सैयद की जो का जो का जो मॉडर्निस्ट इस्लाम है उसका असर उन पर बहुत ज़्यादा हुआ, और वो उनके वालिद जो थे वो बड़े खिलाफ खिलाफ थे सर सैयद के।
जी। जी।
तो चुपचाप चोरी से वो किताबें पढ़ा करते थे, सर सैयद के लिखा हुआ, उनके अखबार, अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट या जो भी कुछ किताबें थीं, तर्जुमे करके जो अंग्रेज़ी का इल्म जो उर्दू में उन्होंने फैलाया वो सब हासिल किया।
जी जी। जी जी।
मुंशी ज़काउल्लाह की ट्रांसलेट की हुई किताबें वो सब मौलाना ने पढ़ी। और एक ये स्टेज उनकी ज़िंदगी में आई कि वो वो इस्लाम से भी दूर हो गए,
हम्म
और कई साल ऐसे गुजरे कि वो नमाज भी नहीं पढ़ते थे। हाँ?
हम्म
तो he almost became an agnostic, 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 that's what I am saying, agnostic.
not हाँ एग्नोस्टिक एथीस्ट तो नहीं बोलेंगे लेकिन हाँ agnostic हाँ।
और उन्होंने ख़ुद लिखा भी है अपने बहुत सारी बहुत सारी अपने किताबों में और जगह जगह आर्टिकल्स में, हाँ, कि ये फेज़ ऐसा गुजरा उनकी ज़िंदगी से कि वो जब वो वापस आए इस्लाम में तो वो इस्लाम ऐसा था जो जो बहुत बहुत ओपन था, बहुत इंक्लूसिव था, जिसमें बहुत गुंजाइश थी सारी दुनिया की और मज़हबों की ट्रेडिशंस को एक्सेप्ट करने की, और उसमें कहीं कोई कोई पाबंदियाँ जो अक्सर आपको देखने को मिलती हैं उनका कोई रोल नहीं था उस इस्लाम में।
जी। नहीं ये तो एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है जो आप बोल रहे हैं। हम्म। इंक्लूसिव जी जी जी।
वो इस्लाम बाद में तर्जुमान कुरान जो उन्होंने 1930 में ख़त्म किया तर्जुमा करके, और मैं क्योंकि ज़्यादा वक्त नहीं होगा, अल हिलाल वगैरह में उससे पहले वो लिखते रहे उन्नीस सौ बारह, ज़रूरत भी नहीं है।
हम्म। हम्म। जी, उतना डिटेल में हम लोग हम लोग हमारे जो श्रोता हैं उनको मतलब थोड़ा सा एंटाइज करके रख दें ताकि वो खुद वो भी मौलाना आज़ाद की तरह सेल्फ एजुकेट करें अपने मौलाना आज़ाद के बारे में।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ उनके बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो तर्जुमा कुरान जब उन्होंने किया तो वो वो उसमें भी उर्दू में जो उन्होंने कुरान को पेश किया लोगों का और इंटरप्रिटेशन किया, उस इंटरप्रिटेशन में भी आपको मल्टी रिलीजियस पर्सपेक्टिव दिखता है।
जी। हम्म।
उसमें हिंदू हिंदुज़म में क्या खूबियाँ हैं वो देखने की कोशिश की, इस्लाम में, जूडाइज़म में, क्रिश्चियनिटी में।
तो बेसिकली कि संकीर्ण या सेक्टेरियन किस्म का उनका अप्रोच नहीं था वो।
तो वो संकीर्ण तो था ही नहीं, संकीर्ण तो था ही नहीं। उसके अलावा एक एक और चीज़ है जो आज डिबेट का हिस्सा है, मैंने अपनी किताब में भी उठाने की कोशिश की है कि मौलाना पर इब्न तैमिया का बड़ा असर था।
जी। हम्म।
इब्न तैमिया वो था जिसने जो अब्दुल वहाब वहाबिज़्म का के का लाइक फादर आप कह सकते हैं, फाउंडिंग फादर कह सकते हैं।
जी। फाउंडिंग फादर या हाँ।
तो अब लोग कहते हैं कि साहब इब्न तैमिया को मौलाना क्यों पसंद करते थे? तो मौलाना के जो, मौलाना की जो, मौलाना की जो एक एक सोच थी, नज़रिया था, वो बहुत ओपन था।
वो मेरे ख्याल से हर चीज़ को एक्सप्लोर करना चाहते थे।
उसमें गुंजाइश
और इसी वजह से उनके जिन्ना के साथ पर्सपेक्टिव में फेर होता है, वो कभी उनसे
जिन्ना जिन्ना के तो जिन्ना के साथ तो ऐसा है, जिन्ना क्योंकि जिन्ना का मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं था और वो स्कॉलर भी नहीं थे उस मामलों में।
जी।
जिन्ना ने लिखा भी बहुत कम है, इस्लाम पर ही नहीं, अदरवाइज़ भी बहुत कम लिखा है।
जी। और अदरवाइज़ भी हाँ।
उनकी स्पीचेज़ हैं, बाकी तो उनका कोई कोई राइटिंग्स नहीं है। तो एज ए स्कॉलर वो कोई कंपैरिजन है भी नहीं। दूसरी चीज़ रिटरिक्स में है।
रेटोरिक्स में उनकी ज़्यादा
दूसरी चीज़, मौलाना ने अपनी पूरी ज़िंदगी में बहुत कुछ जिन्ना से सुना, शो बॉय और, और agent of Hindus among Muslims, मौलाना के बारे में बोलते थे, हाँ ये सब बोलते थे।
हम्म, Jinnah मौलाना को बोलते थे हाँ।
लेकिन आप पूरी उठ, उठा के पढ़ लें मौलाना की राइटिंग्स, कहीं भी मौलाना ने रिएक्ट नहीं किया।
जी।
लोग ये सवाल उनसे पूछते थे कि भाई जिन्ना ने इतना इतना सब कुछ बोलते हैं, लेकिन मैं मैं इस सब चीज़ का पर कोई रिएक्शन नहीं देता हूँ, क्योंकि ये मेरा ज़ाती मामला है।
कि आप सॉफ्ट क्यों हैं?
जो लोग जो मेरे लिए बोलते हैं वो उनका अपना ज़ाती मामला होगा, है ना। मैं इस इस तरह की एक्सचेंज में, इस छोटे लेवल पर एक्सचेंज में मैं शामिल कभी नहीं होऊंगा।
जी जी जी।
और वो कभी नहीं हुए, उन्होंने कभी लिखा ही नहीं। यही नहीं, अल्लामा इकबाल जो इस्लामिक नेशनलिज्म की बात करते थे, जिनके साथ मौलाना आज़ाद का बड़ा डिफरेंसेस है, और ये एक बड़ा अजीब सा मामला है कि दोनों कंटेम्प्रेरी हैं, दोनों का सोर्स इस्लाम है पॉलिटिक्स में, अलग अलग ही नहीं, दोनों ने आपस में एक दूसरे के बारे में कभी कुछ नहीं लिखा, दो, दोनों एक दूसरे से मिले नहीं।
लेकिन दोनों बिल्कुल अलग विपरीत दिशा में चले जाते हैं। हाँ। जी।
और मौलाना ने अपने जो राइटिंग्स हैं उनमें बहुत अशार का उर्दू कपलेट्स का, फ़ारसी कपलेट्स का इस्तेमाल करते थे।
हम्म।
गुबार खातिर भरा हुआ है, सात सौ शेर हैं उसमें डिफरेंट लैंग्वेजेस के।
जी।
अल्लामा इकबाल के एक या दो शेर इस्तेमाल किए उन्होंने पूरी पूरी अपनी ज़िंदगी में। तो ये एक फासला क्यों है, इस पर रिसर्च होनी चाहिए।
जी।
मैंने तो उस पर कुछ काम किया नहीं, लेकिन ये एक बड़ा बड़े
जी। तो नेशनल मूवमेंट में मौलाना आज़ाद मतलब हम जानते हैं कि एक मुसलमान अलगाववादी बहुत ही डोमिनेटिंग तरह से निकल के आ गया था mid nineteen thirties onwards. Muslim League politically मुसलमानों में सेपरेट इलेक्टोरेट होती थी, डोमिनेट करने लगी थी। मौलाना आज़ाद उस स्पेस में बिल्कुल एंगेज नहीं किए, वो मेन स्ट्रीम नेशनल मूवमेंट में ही रहे। तो वो किस तरह के फोर्सेस और किस तरह के मुसलमानों के आइडियल या रोल मॉडल थे?
देखिए ये भी एक बड़ा सवाल है। अक्सर लोग ये कहते हैं कि मौलाना फेल हो गए, मौलाना अकेले रह गए।
फेल कैसे हो गए?
नहीं नहीं, मौलाना
मतलब इतने हिंदुस्तान में मतलब मेजॉरिटी ऑफ मुसलमान तो मतलब इसी देश को
मैं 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 उसी पर आ रहा हूँ, उसी पर उसी पर आ रहा हूँ मैं। मौलाना को बारे में कहा जाता है कि साहब वो अकेले आदमी थे जो यूनाइटेड इंडिया के लिए लड़ते रहे।
जी।
गांधी ने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, अल्टीमेटली नेहरू पटेल ने कर लिया, मौलाना अकेले रहे, है ना।
जी।
इसलिए वो प्रोजेक्ट उनका to keep India united fail हो गया। अपेरेंटली लगता है कि साहब फेल हो गया, लेकिन मेरा अपना वो ये है जो अभी आपने खुद कहा कि इतनी बड़ी तादाद में मुसलमानों को कन्विंस करना कि हिंदुस्तान आपका मुल्क है, हिंदुस्तान आपका मुल्क है।
जी। कॉन्फिडेंस कहाँ से कि ये हमारा मुल्क है, हम छोड़ के नहीं जाएंगे।
अच्छा, फिर दूसरी चीज़ जो मैं मैंने अपने उसमें भी उठाई है ये कि उस उस तबके के मुसलमानों को, उस रीजन के मुसलमानों को कन्विंस किया जो पंजाब से जहाँ सबसे ज़्यादा वायलेंस थी उससे जुड़े हुए थे, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश।
हम्म। जी।
आज की डेमोग्राफी आप देखिए तो वेस्टर्न प्रदेश, हाँ हाँ बिल्कुल नहीं, आज जो डेमोग्राफी है उसमें मुस्लिम पॉपुलेशन इस वेस्टर्न यूपी में 28 टू 30 परसेंट है।
रामपुर से पहले लोकसभा में चुन के आए थे मौलाना आज़ाद। आप भी उसी इलाके से, रीजन से बिलोंग करते हैं।
हाँ, मैं भी उसी इलाके से हूँ।
जी।
और टोटल पॉपुलेशन 19 परसेंट है, 19-20 परसेंट।
जी।
इस इलाके में, इस इलाके में इतनी पॉपुलेशन आज भी होना इस बात का सबूत है कि मौलाना, दूसरी चीज़ इसलिए सक्सेसफुल थे कि मौलाना अकेले नहीं थे।
कि मौलाना आज़ाद बहुत सक्सेसफुल थे। हम्म।
ये जो कहा जाता है कि, और जिन्ना ने बार बार इस बात को शोभा कह कह कर ये कोशिश की दिखाने की, जैसे मौलाना आज़ाद अकेले आदमी हैं जो जो मुसलमानों की बात करते हैं congress में, बाकी सारे मुसलमान तो हमारे साथ हैं।
हम्म। जी।
ऐसा नहीं था। एक बड़ी तादाद थी अजलाफ सेक्शन की, पसमानदा मुसलमान की, जो मुस्लिम लीग के साथ नहीं था, जो मुस्लिम लीग को क्वेश्चन करता था।
हम्म। जी। नहीं थे, वो congress के साथ थे।
ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस है, एहरार एहरार ग्रुप ग्रुप से ज़मींदार थे, नौकर पेशा लोग थे, बिजनेस क्लासेस थी जो थ्रेटेंड फील करते थे कि भाई अंग्रेज चले जाएंगे तो हिंदू डोमिनेट डोमिनेंट इंडिया में उनको शायद वो मौका ना मिले।
कुछ एलिट के हिस्से मुस्लिम लीग के साथ थे, वही इलेक्टोरेट में होते थे। जी। जी। जी।
मैंने कई बार ये ट्राई किया है कि आप किसी अंसारी बिरादरी में जाके पूछें, हाँ, या किसी कुरैशी से पूछें, बहुत इक्का दुक्का परिवार मिलेंगे जो परिवार डिवाइडेड है, उनका परिवार का कोई सदस्य पाकिस्तान में है ही नहीं।
जी। गया नहीं, गया नहीं।
सैयद हर का हर परिवार डिवाइडेड है, इंक्लूडिंग my own, है ना, और जितने भी अशराफ लोग हैं।
right. तो जो एलीट है वो डिवाइडेड है, जो नॉन एलीट है, जो जो लोअर क्लासेस और लोअर कास्ट्स के हैं वो डिवाइडेड नहीं है, और वही एक प्रूफ है मौलाना आज़ाद के सक्सेस का, उनके पॉलिटिकल मिशन का।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आखिरी सवाल, जैसे हम कार्यक्रम के अंत में आते हैं कि आज के कॉन्टेक्स्ट में मैं दोबारा से लाइब्रेरी में वापस आता हूँ। लाइब्रेरी एक सिंबॉलिक चीज़ के तौर पे क्या हम कह सकते हैं कि मौलाना आज़ाद के स्पेस को रिज़र्व किया जा रहा है आज के हिंदुस्तान में, ताकि जो आज के हिंदुस्तान में जो मुसलमान हैं उनको वही कॉन्फिडेंस मिलता रहे, मौलाना आज़ाद जैसे नेता को वो अभी भी रोल मॉडल माने, ताकि हिंदुस्तान की जो कलेक्टिव स्पिरिट है, जो हमारी एक प्लूरलिस्टिक हेरिटेज है, उसमें आस्था बनी रहे। क्या इसलिए ज़रूरी है ये लाइब्रेरी को प्रिजर्व करना, उसके लिए आवाज़ उठाना?
मैं नहीं समझता हूँ कि ये ये सिर्फ ये रीज़न होना चाहिए। मेरे हिसाब से
जी।
मौलाना आज़ाद की रेलेवेंस, इज्जत, स्पेस इसलिए ज़रूरी है कि मौलाना आज़ाद इंडिविजिबल नेशनलिज्म की बात करते थे, कॉम्पोजिट नेशनलिज्म की बात करते थे।
जी। जी।
वो हिंदू कम्युनलिस्ट फोर्सेस और मुस्लिम कम्युनलिस्ट फोर्सेस दोनों से दोनों से बराबर की लड़ाई उन्होंने लड़ी।
दोनों के खिलाफ थे।
उन्होंने मौलाना आज़ाद जैसे लो, लोगों ने लड़ाई सिर्फ अंग्रेज़ों से थोड़ी लड़ी है, उन्होंने तो इन दो कम्युनल फोर्सेस से भी लड़ाई लड़ाई लड़ी।
जी।
तो दो दो फ्रंट पे था, तीन front rather, Hindu communal forces, Muslim communal forces and British forces.
जी।
So वो जो राष्ट्रवाद है, नेशनलिज्म है, जो उन्होंने हमें दिया एज इनहेरिटेंस, वो अंडर थ्रेट है।
जी।
तो Maulana Azad is symbolic of that indivisible composite nationalism जिसको बचाने की आज ज़रूरत है।
आपने आज बहुत बड़ी बात बोली कि इंडिविजिबल नेशनलिज्म, मतलब ये, और मौलाना आज़ाद उसके प्रतीक थे।
या या एब्सोल्युटली उसके प्रतीक हैं वो। He represented that, he stood all his life, he stood for those values.
और आपने और आपने आज के हिंदुस्तान में जब मौलाना आज़ाद के हेरिटेज पे, उनके लेगेसी पे इतना बड़ा अटैक हो रहा है, जिसको सिंबॉलिक ही हम लोग कहें, लेकिन बहुत ज़रूरी है। हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोगों को, जैसे मैंने पहले भी कहा था, सेल्फ एजुकेशन मौलाना आज़ाद का एक एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक था। मेरे ख्याल से हम सब लोगों को उनसे सबसे बड़ी सीख ये मिलती है कि हमको किसी भी चीज़ के बारे में नॉलेज पाने के लिए, ज्ञान पाने के लिए कहीं कोई आ, किसी की ज़रूरत नहीं है, हम खुद सक्षम हैं। इसी बातों के साथ नमस्कार, धन्यवाद ये कार्यक्रम देखने के लिए।